हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं सालार। आज के इस लेक्चर में css के यूनिट्स पे एक निगाह डाल लेते हैं। css में यूनिट्स की तादाद काफ़ी ज़्यादा है और तमाम यूनिट्स दो ग्रुप्स के अंदर डिवाइड है। एक ग्रुप का नाम है Absolute और दूसरे ग्रुप का नाम है Relative। हम इन दोनों ग्रुप्स के दरमियान Comparison करेंगे और इनके यूज़ को समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन इससे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि एक यूनिट होता क्या है। css में यूनिट्स किसी भी प्रॉपर्टी के साइज़ को डिटरमिन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं अपने वेब पेज में मार्जिन देना चाहता हूँ, तो मैं मार्जिन प्रॉपर्टी को कॉल करूँगा और इसको वैल्यू दूंगा 20 और उसके बाद मैं एक यूनिट को कॉल करूँगा। मैं पिक्सल जो कि Absolute unit है इसको भी यूज़ कर सकता हूँ, मैं परसेंटेज जो कि Relative unit है इसको भी यूज़ कर सकता हूँ, मैं EM और रैम को भी यूज़ कर सकता हूँ। तो प्रॉपर्टीज़ को बेसिकली एक साइज देने के लिए हम यूनिट का इस्तेमाल करते हैं। css में यूनिट्स दो ग्रुप्स में डिवाइड हैं, Absolute एंड Relative। अगर हम Absolute की बात करें तो यहाँ हमारे पास काफ़ी ज़्यादा यूनिट्स होते हैं, जिसमें पिक्सल्स px सबसे ज़्यादा और कॉमनली यूज्ड यूनिट है। On the other hand relatives category में भी हमारे पास काफ़ी ज़्यादा यूनिट्स हैं और इन यूनिट्स में जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले यूनिट्स हैं वो है percentage, EM, rem, viewport height and viewport width. अब सवाल ये पैदा होता है कि इन दोनों कैटेगरीज के दरमियान फ़र्क क्या है। इन दोनों कैटेगरीज के दरमियान फ़र्क बहुत ही कैटेगोरिकल है और अगर ये फ़र्क आपको नहीं पता तो आप web development की और css की अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप ही नहीं कर सकते। Absolute units are absolute in size. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर Absolute units को यूज़ करते हुए आपने साइजिंग की है तो वो साइजिंग कांस्टेंट रहेगी और सेम रहेगी in different screen sizes. For example, अगर आपने फॉन्ट साइज 20 पिक्सल्स यूज़ किया है तो वो फॉन्ट साइज 20 पिक्सल ही रहेगा अगर आप अपनी साइट को एक मोबाइल स्क्रीन पे देखते हैं या एक कंप्यूटर स्क्रीन पे देखते हैं। On the other hand, relative units defines scalable size और इसका मतलब ये हुआ कि साइजेस अपने आप को स्केल करते हैं या फिर एडजस्ट करते हैं डिपेंडिंग ऑन कि आप अपनी साइट को कहाँ पे ओपन कर रहे हैं। इंटरेस्टिंग, राइट? तो relative units रिस्पॉन्सिव होते हैं और Absolute unit रिस्पॉन्सिव नहीं होते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम Absolute units का इस्तेमाल कहाँ करें। Absolute units का इस्तेमाल आप वहाँ करेंगे जहाँ पे रिस्पॉन्सिवनेस रिक्वायरमेंट नहीं है। फॉर एग्जांपल कि आप डेस्कटॉप एप्लीकेशन बना रहे हैं जहाँ पे रिस्पॉन्सिव रिस्पॉन्सिवनेस की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, और जहाँ पे रिक्वायरमेंट रिस्पॉन्सिवनेस है you will use relative units. Responsiveness आज की मॉडर्न web development का इंटीग्रल पार्ट है। सो दैट मीन्स कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा relative units के साथ काम करना होगा। अब कोड में चलते हैं और एक सिंपल सी डेमोन्स्ट्रेशन देख लेते हैं। इससे हमें ये अंदाज़ा हो जाएगा कि जो साइजेस हम Absolute units को यूज़ करके देते हैं वो फिक्स्ड होते हैं, स्केलेबल नहीं होते, रिस्पॉन्सिव नहीं होते। जबकि relative units स्केलेबल होते हैं और इनमें दिए गए जो साइजेस हैं वो अपने आप को स्केल करते हैं, अपने आप को एडजस्ट करते हैं, डिपेंड्स कि हम अपने पेज को किस स्क्रीन के ऊपर खोल रहे हैं। मेरे पास यहाँ पे एक इंडेक्स फाइल है और एक css फाइल है। इस इंडेक्स फाइल के अंदर मैंने अपनी css फाइल को ऑलरेडी लिंक कर दिया है। अब यहाँ पे HTML के अंदर मैं दो डिव ले लेता हूँ। एक डिव को मैं क्लास देता हूँ Absolute और दूसरे वाले डिव को मैं क्लास देता हूँ Relative, राइट। और इन दोनों डिव्स के अंदर मैं थोड़ा सा टेक्स्ट डाल देता हूँ, सेम टेक्स्ट डाल देता हूँ, राइट। हमारे पास दो डिव्स हैं और अब मैं इनके ऊपर साइजिंग करूंगा। Absolute डिव के ऊपर मैं Absolute unit इस्तेमाल करूंगा और Relative डिव के ऊपर मैं Relative units इस्तेमाल करूंगा। और उसके बाद हम ब्राउजर में स्टडी करेंगे कि इनका बिहेवियर कैसा है। तो css फाइल में चलते हैं और इन दोनों डिव्स को वहां पे टारगेट कर लेते हैं। Absolute को यहाँ टारगेट कर लेते हैं और Relative को यहाँ पे टारगेट कर लेते हैं। इसके अलावा बॉडी को भी टारगेट कर लेते हैं। बॉडी के पास जो डिफ़ॉल्ट मार्जिन होता है बहुत ही एनोइंग होता है 8 पिक्सल्स का, उसको हम यहाँ से ज़ीरो कर देते हैं। इसके बाद इन दोनों डिव्स को एक बैकग्राउंड कलर दे देते हैं ताकि इनको ब्राउज़र में आइडेंटिफाई करने में आसानी हो। पहले वाले को मैं लाइट ब्लू देता हूँ और दूसरे वाले को मैं लाइट ग्रीन दे देता हूँ। So now you can see the output. दोनों डिव्स ब्राउज़र में शो हो रहे हैं और इनके ऊपर बैकग्राउंड कलर्स भी जो है वो अप्लाई हुए हुए हैं। अब मैं इस Absolute वाले डिव पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं साइजिंग करता हूँ। मैं इसको विड्थ देता हूँ 500 और यूनिट यूज करता हूँ px पिक्सल, जो कि एक Absolute unit है। उसके बाद मैं Relative वाले डिव पे जाता हूँ और यहाँ पर भी साइजिंग करता हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं जो साइज दूंगा वो दूंगा Relative unit को यूज करते हुए 50%। तो इसका जो साइज है वो बॉडी का 500 पिक्सल हो गया और इसका जो साइज है वो बॉडी का 50% हो गया। ब्राउजर में हम देख सकते हैं कि हमारे दोनों डिव्स की साइजिंग हो चुकी है। ये हमारा Absolute डिव है, इसका साइज है 500 पिक्सल्स। ये हमारा Relative डिव है और इसका साइज है 50% of the size of the body. Now अब अगर इस वेब विंडो का साइज कम या ज़्यादा होगा तो हमारा ये वाला जो डिव है जिस पे हमने Relative unit अप्लाई किया है, ये अपने आप को स्केल करेगा, ये अपने आप को रिकैलकुलेट करेगा according to the size of the window. लेकिन हमारा पहला वाला डिव जिसके ऊपर हमने Absolute unit पिक्सल अप्लाई किया है, इसका साइज हमेशा कांस्टेंट रहेगा। अब अगर मैं अपने विंडो के साइज को यहाँ से पकड़ के कम या ज़्यादा करूँगा तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये जो Relative वाला हमारा डिव था ये अपने आप को स्केल कर रहा है, अपने आप को एडजस्ट कर रहा है according to the size of the window. जबकि ये पहला वाला डिव जिसके ऊपर हमने साइजिंग की है Absolute unit पिक्सल को यूज करते हुए, इसका साइज कांस्टेंट है। डिफरेंस बहुत ही ऑब्वियस है। As you can see the size of the relative div is changing according to the size of the size of the window.
जबकि पहला वाला डिव जो है वो कांस्टेंट है, इसका साइज कांस्टेंट है। तो फ्रेंड्स, ये एक simple but very important concept था css का, जिसको मैंने कोशिश की कि एक सिंपल वे में आप तक कन्वे करूं। Absolute units की अगर बात करें तो उसमें पिक्सल यूनिट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। पिक्सल यूनिट को यूज़ करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन जहाँ पे रिक्वायरमेंट आ जाती है कि हमें रिस्पॉन्सिवनेस पे फोकस करना है तो फिर वहाँ पे हमें पिक्सल को अवॉइड करना पड़ेगा और हमें relative units की तरफ जाना पड़ेगा। You can even build a entire website without using the absolute units. आप इजीली किसी भी तरह का लेआउट बना सकते हैं परसेंटेज यूनिट को यूज़ करके, view port height, view port width और ई एम और रेम यूनिट को यूज़ करके। So friends, that was all from my side और I will try कि किसी एक लेक्चर के अंदर इन डिटेल ई एम और रैम के ऊपर जो है वो बात करूँ। सो स्टे ट्यून, मेरी और आपकी मुलाकात किसी और लेक्चर में होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।